नमस्कार, आप सबका मेरे channel bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। दुर्गाष्टमी की आप सबको बहुत बहुत बधाइयाँ। नवरात्र के व्रतों में हल्का मसाले का खाना खा के सबका मन थोड़ा सा ऐसा हो जाता है, तो आज बनाते हैं चटपटे दही के शोले और बहुत आराम से घर में बनने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें एक कटोरी के लगभग दही को इस तरह से hung curd बनाकर रखना है। इसके लिए सबसे पहले हम एक बाउल के ऊपर छन्नी रखेंगे, उसके ऊपर कपड़ा रख के उसके अंदर एक कटोरी दही पलट देंगे और उसे इस तरह से थोड़ा सा लपेट देंगे। बस दही कहीं से निकलना नहीं चाहिए। आप चाहें तो बैलेंस के लिए इसके ऊपर एक एक कटोरी इस तरह से ढक सकते हैं। आप देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से दही का पानी एक एक बूंद करके टपकता रहेगा। दो से तीन घंटे के अंदर ये बिल्कुल दही का पानी निकल जाएगा और आप चाहें तो इसे सारी रात के लिए भी रख सकते हैं, लेकिन उस केस में आप इस बाउल को इसी तरह उठाकर फ्रिज में रख दीजिए, वरना दही बहुत खट्टा हो जाएगा। दो से तीन घंटे के बाद हमारे दही में से पानी बिल्कुल अलग हो गया है और इस पानी का इस्तेमाल हम किसी भी सब्जी को बनाने के लिए कर सकते हैं। वैसे मैं इसका इस्तेमाल अभी मैदे की लेई बनाने के लिए करूँगी। और दही के शोले बनाने के लिए जो सामान हमें चाहिए वो मैं साथ-साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी और वो हम मिलाते जाएंगे। सबसे पहले जो hung curd है उसको हम एक बाउल के अंदर ले लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर जो सब्जियां हमने काट कर रखी हैं वो डालेंगे। मैंने इसमें दो से बड़े तीन बड़े चम्मच paneer घिस कर रखा है, हरा धनिया, शिमला मिर्च लाल, पीली और हरी वाली, और साथ में एक चम्मच कटी हुई हरी मिर्च है बारीक, और आधा चम्मच अदरक भी मैंने डाला है। दो बड़े चम्मच कॉर्न मैंने उबाल कर डाले हैं और दो बड़े चम्मच मैंने इसके अंदर narriyal powder डाला है। अगर आपके पास इसमें से कोई चीज़ मौजूद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून भुना जीरा पाउडर, वन फोर टी स्पून हम इसके अंदर काली मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून चाट मसाला डालेंगे, हाफ टी स्पून इसमें लाल मिर्च डालेंगे और एक टीस्पून भरकर हम इसके अंदर चीनी डालेंगे। चीनी सारे मसालों का टेस्ट, नमक का और चाट मसाले का बिल्कुल बैलेंस कर देगी, तो चीनी डालना बहुत ज़रूरी है। अब हम इस तरह से सारे बैटर को मिला के अलग रख देंगे। अब हम ब्रेड के स्लाइसेस लेंगे और उसके किनारे इस तरह से अलग कर देंगे। ब्रेड के जो किनारे हम अलग करते हैं उनको फेंकने के बजाय हम इन्हें एक दिन के लिए धूप में या पंखे के नीचे सुखा दें और इसे मिक्सी के अंदर ब्लेंड कर लें तो ये बहुत अच्छे ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो जाते हैं। अब जो दही का पानी हमने रखा था उसके अंदर हम एक बड़ा चम्मच मैदा डालेंगे और उसे एक अच्छी गाढ़े से लेई का रूप देंगे। इससे हमें जो दही के शोले हैं उन्हें चिपकाने के काम आएगा। इस तरह से देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब हम एक एक स्लाइस लेंगे और उसे बेलन की सहायता से अच्छी तरह से फ्लैट कर लेंगे इस तरह। अब हम उसके अंदर एक चम्मच के लगभग जो बैटर हमने तैयार किया था वो लेंगे और उसके दो किनारों के ऊपर हम जो वो मैदे का घोल हमने तैयार किया था उसको लगा देंगे। अब हम इस दूसरे किनारे को इस तरह से पलटते हुए उसे बंद कर देंगे। ये हमारे दही के शोले बनकर तैयार हैं। आप इन्हें तैयार करके रख सकते हैं कभी भी, चाहे तो आप इन्हें रात को तैयार करके फ्रिज में रख लीजिए और सुबह नाश्ते के समय इन्हें फ्राई कर लीजिए। बस इन्हें तैयार करके आप रख सकते हैं, दो से तीन, चार, पाँच घंटे पहले भी आप आराम से रख सकते हैं।
इस तरह एक मैं आपको और बनाकर दिखाती हूँ। लेकिन बस इसमें एक बात ध्यान रखनी है कि ब्रेड हमें जो सॉफ्ट वाली होती है वो लें तो अच्छा है। अगर आप ब्रेड सॉफ्ट नहीं लेंगे तो कभी-कभी इस तरह ऊपर से थोड़ा फट जाता है, लेकिन इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। जो मैदे की लेई हमने बनाई है ना, उसे आधा चम्मच लीजिए और उसे इसके इसके ऊपर आराम से इस तरह से कोट कर दीजिए। अब हम फ्राइंग पैन में ऑयल गरम करेंगे और एक एक करके चार जो दही के शोले हैं उनको हम तलने के लिए डालेंगे। क्योंकि हमने उसे अच्छी तरह मैदे से सील किया है तो इनके फटने के कोई चांस नहीं है। चार से पाँच मिनट के अंदर लो मीडियम फ्लेम पर हमें इन्हें अलट पलट करते हुए तलना है। देखिए कितने अच्छे गोल्डन ब्राउन दही के शोले बनकर तैयार हैं और ये बहुत ज़्यादा कुरकुरे बने हैं। अब हम इन्हें किचन टॉवल पर निकाल लेंगे ताकि जितना इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा निकल जाए। आजकल के टाइम में हम बाज़ार नहीं जा सकते तो इस तरह के अच्छे अच्छे नाश्ते हम घर में ही बनाकर खा सकते हैं। इसमें जो सब्जियां मैंने इस्तेमाल की हैं, आप कुछ और जैसे काजू, किशमिश या कुछ भी और सब्जी जो आपके घर में हो, गाजर, बंद गोभी, प्याज मैंने इसलिए नहीं डाली क्योंकि आज नवरात्रि नवरात्रि का दिन है। इसके अलावा आप कोई भी सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको एक काट कर दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बने हैं। इस तरह से एक बहुत ही अच्छा और चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है, जिसे हम जल्दी से बना सकते हैं और बच्चों को खिला सकते हैं। क्योंकि आजकल हम बाहर नहीं जा रहे हैं तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें घर में आराम से बनाई जा सकती हैं। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आप सबका दिन शुभ हो।